नए सितारे कौन से निकल सकते हैं, क्या हो सकता है, और कौन कौन ऐसे आपको लगता है जो कुछ बड़ा नाम करने की तैयारी में है?
बहुत सारे हैं अनिल जी, बहुत सारे हैं, तीस पैंतीस की उम्र के तो बहुत सारे हैं और स्पेशली गूगल वगैरह में तो भरे पड़े हैं क्योंकि सुंदर और सत्या नडेला ऐसे अब आइकॉन बन गए।
बहुत है। हम्म।
सुंदर पिचाई स्पेशली जिन्होंने ये पूरा आपका गूगल क्रोम में बनाया, सत्या नडेला ने पूरा ये क्लाउड का जो बनाया सत्या ने बनाया। तो ऐसे बहुत है, बट तीन चार नाम जरूर लूंगा। टी एस अनिल करके हैं जिनके साथ मैंने काम किया है, वो मोन्जो करके सबसे बड़ा डिजिटल बैंक है यूके का, उसके हेड हैं। लगभग पचास लाख उनके इन्वेस्टर्स भी हैं, कस्टमर्स भी हैं। टी आर रामचंद्रन है, वीसा के साउथ एशिया के हेड हैं। अब आप सोचिए, मेरे चार लोग जिनके साथ काम किया हुआ है वो भारतीय बैंक्स के हेड हैं। वैद्यनाथन हो गए आईडीएफसी सिटी बैंक के हैं, श्याम श्रीनिवासन फेडरल बैंक, डीसीबी के एम एन मुरली और डीबीएस बैंक के सेन गुप्ता, सुरजीत सेन गुप्ता।
हम्म हम्म
अभी शांतनु मित्रा इसके हेड हैं अपना तेमासेक के, फुलरटन के।
हम्म।
वो उस दिन मिले थे, बोले मैं चार कंपनियों का सीईओ हूं अभी, क्योंकि वो सुमिटोमो ने खरीद लिया। वो जापानी इतना खुश हो जाते हैं भारतीय मूल। मैंने हिटाची में काम किया था जब ओपीसी में था मैं, हिटाची के साथ था।
अच्छा। हम्म हम्म हम्म।
वो इतने खुश हो जाते हैं भारतीयों को देख के कि उनको अभी चार चेयरमैनशिप दे दी है।
वाह।
तो बहुत सारे ऐसे लोग हैं अनिल जी, स्पेशली सॉफ्टवेयर में और बैंकिंग में, एजुकेशन में बहुत है।
अच्छा सर, अब ये बताएं कि जो लोग हमारा शो देख रहे हैं, स्पेशली यूथ, जो नई जनरेशन है, जिनके सामने पूरा लंबा करियर अभी भी पड़ा है, उनके लिए क्या लर्निंग्स है, क्या लेसन है, वो समझाइए।
बहुत सुनहरा भविष्य है, इसको गवाए नहीं, काम करना चाहिए और अर्जेंसी से काम करिए। और टाइम नहीं है, किसी के पास टाइम नहीं है। प्रोक्रेस्टिनेशन बिल्कुल मत करिए, कल को मत टालिए, जो काम अभी हो सकता है अभी करिए, आज हो सकता है आज करिए। और जितनी आप अपना स्किल्स बढ़ा सकते हैं, लर्निंग बढ़ा सकते हैं, एजुकेशन जरूर लीजिए। जो मुझे मिलता है, सब कहते हैं मैं स्टार्टअप कर रहा हूँ, स्टार्टअप बहुत अच्छा है, बट एक एमबीए जरूर कर डालो, चाहे शाम को ही कर डालो, क्योंकि वो जो आपको फॉर्मल लर्निंग आएगी, चालीस तरह की चीजें आपको, आप जैसे सीए है अनिल जी, सीए में आप बहुत डीप जाते हैं फाइनेंस में, बट उनका प्रेजेंटेशन स्किल्स इतना अच्छा नहीं है।
करेक्ट,
एमबीए क्या है, इतना डीप नहीं जाते, बट वाइड हो जाता है। और प्रेजेंटेशन, क्योंकि आपको 200-300 प्रेजेंटेशन ऐसे खतरनाक अपने you know class में करना पड़ता है कि वो रगड़ाई होके, तो कम्युनिकेशन बहुत इंपॉर्टेंट है।
आने चाहिए। करेक्ट। हम्म।
Skill development, communication, urgency, agility, ये दुनिया बहुत बदल रही है, नौकरियां होंगी नहीं, या असाइनमेंट्स आएंगी या प्रोजेक्ट्स आएंगे।
Skill development, communication, hmm, urgency,
लाइफ लॉन्ग एम्प्लॉयमेंट जो हमारे टाइम की थी वो कंपनियां नहीं दे पाएंगी, वो असाइनमेंट या प्रोजेक्ट देंगे। तो फ्रीलांस का दिमाग रखिए, बट लॉयल्टी रखिए लाइफ लॉन्ग एम्प्लॉय की। लॉयल्टी जरूर रखिए, क्योंकि वही फ्रेंड काम आएंगे जब आप ऊपर जाते हैं जो आपके साथ थे, जब नीचे लौट के आना पड़ता है समिट से, वही लोग मिलेंगे और वही आपके साथ रहेंगे। तो वो नेटवर्क बहुत इंपॉर्टेंट है। किसी को रब मत करिए रॉन्ग वे, बुरा मैसेज भी देना है तो बना के रखिए जरूर।
हम्म, ये बात सही है। तो आ, बहुत सारी क्वालिटीज इंटरेस्टिंग बताई आपने। अर्जेंसी के साथ काम करें, कम्युनिकेशन स्किल्स आपकी बेहतरीन होनी चाहिए, एजिलिटी रखें और जिनके साथ आप, जिन एम्प्लॉयर्स के साथ काम करें उनके साथ लॉयल्टी रखें। और उसके अलावा जो क्वालिटीज़ हैं जो आपने पहली बार पहले कहा, हार्ड वर्किंग होना ज़रूरी है और मॉरल और फैमिली वैल्यूज।
बहुत मॉरलिटी बहुत इंपॉर्टेंट है, नहीं तो you know जेल जाना ही पड़ता है, वो पकड़ा ही जाता है रोज। तो इस तरह से गलत तरीके से पैसा बनाना मत सोचिए, ठीक तरीके से सोचिए। बहुत बहुत ही अपॉर्चुनिटीज हैं। हम बहुत लकी थे अनिल जी, हमारी जनरेशन, आप भी दो तीन साल बाद ही मेरे साथ ज्वाइन किए, हमारी जनरेशन मनमोहन सिंह के बाद जो बिग बैंग रिफॉर्म्स हुए भारत के, हम तो बहुत ही लकी जनरेशन थे। जो आ, मैंने जब सिटी बैंक ज्वाइन किया, पचपन हजार सालाना सैलरी थी और वो टॉप सैलरी थी एमबीए स्कूल्स की डे वन की।
ओ।
उसके दो तीन साल बाद मैकेंसी वगैरह आए, उन्होंने फिर चार पांच लाख कर दी और वो सैलरी बढ़ी नहीं दो तीन साल के लिए क्योंकि लैटिन अमेरिकन क्राइसिस आ गया था।
हम्म।
बट उसके बाद जो हमने देखा पिछले बीस साल में, वो that growth, our generation was very lucky. ये जनरेशन बहुत लकी है कि इतना इनोवेशन हो रहा है, एवरीथिंग इज चेंजिंग, अपॉर्चुनिटीज बहुत है। कोई भी हार्डवर्क कर ले और दिमाग वाला कोई भी हो, बहुत सक्सेसफुल होने के बहुत सारे आपकी प्रोबेबिलिटी है।